दोस्तों नमस्कार, welcome back to my channel. आज आपका इस एपिसोड में एक घरेलू प्रोडक्ट जो सब घर का ज़रूरत है, ये मैं बताऊंगा। जैसा आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, ये आपका जो हर एक घर में अभी inverter है, जो बैटरी बैकअप है, तो इसका जो trolley है इसके बारे में आज बातचीत करूंगा। जो फाइबर का या प्लास्टिक का trolley में जो हम लोग यूज करते हैं उससे क्या प्रॉब्लम है, यार ये जो वुडन trolley है ये मैंने ऑनलाइन मंगाया, इसके बारे में आज ओपनिंग पैकेज दिखाऊंगा। दोस्त, हम लोग का घर में जो inverter का बैटरी रखने के लिए या मशीन को रखने के लिए हम लोग ऐसे प्लास्टिक या फाइबर का trolley खरीदते हैं। ये एक दो साल के अंदर ऐसा पिचक जाता है। देखिए बैटरी का जो एसिड वाटर निकाल के वो ख़राब होके वो ख़राब हो जाता है। इसलिए ऑनलाइन अभी एक वुडन trolley मैंने मंगाया था जिसका कीमत लगभग बाईस सौ रुपया लिया है। ये आज डिलीवरी हुआ, तो आपको ओपन करके दिखाता हूँ, Unboxing करके। तो सबका घर में अगर आप लोग शुरू में जो लोग अभी तक नहीं लिया ये inverter trolley, तो मुझे लगता है कि ऐसा ही लेना चाहिए वुडन का। हालांकि ये पूरा पूरा वुडन नहीं है, पर ये आपका जो प्लाई का जो बना हुआ है, पर मजबूत प्लाई है, काफ़ी वेट है। आप लोग देख पाएंगे जैसे मैं खोलूँगा इसमें अलग अलग पार्ट पार्ट करके आता है। इसको जोड़ने में भी आसान है, घर में भी आप जोड़ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। पर ये लॉन्ग लाइफ देंगे और ये हेवी है मटेरियल, प्लास्टिक या फाइबर जैसा बहुत जल्दी ख़राब होने वाला आइटम नहीं है। इसमें देखिए पार्ट पार्ट करके इसका अंदर सब कुछ है, एक एक करके निकाल के आप लोग को दिखाएंगे। ये जो मोटा सा फाइबर से बना हुआ है, कहीं व्हील भी इसके अंदर है, कई सारे व्हील जो मूवमेंट करने के लिए। ये जो फ्रंट साइड में जो कवर करके रखेंगे इसका फर्स्ट पार्ट है ये। इसको आप लास्ट तक देखिए ताकि आप लोगों को जब ज़रूरत पड़ेगा घर का ऐसा चीज़, तो आप लोग भी कैसे मंगा सकते हैं, कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं इसको, और जो अच्छा होगा। मैं भी किसी और का एपिसोड देख के मैंने भी ऐसा मंगाया, ताकि आजकल यूट्यूब में सब कुछ आप लोगों को मिल जाएंगे, गाइडलाइन से लेके नया नया चीज़ जो भी आपका घर का ज़रूरत है। इसमें एक ट्रे भी रहता है, देखिए छोटा सा ब्लैक कलर का, जिसमें बैटरी को आपको रखने के लिए जो एसिड वाटर वगैरह निकलेंगे तो उसमें नुकसान नहीं होगा डायरेक्ट। इसमें देखिए कितने सारे व्हील है, आठ व्हील है जो बेस रहेंगे और उसको ऊपर टॉप दोनों एक साथ अटैच किया हुआ है। और उस साइड में थोड़ा सा स्टील का सेटिंग करने के लिए बना हुआ है, जो आपका साइड का जो वुडन पार्ट है वो सेटिंग कैसे होगा उस हिसाब से इसको ऊपर पार्ट और नीचे पार्ट है, व्हील वाला नीचे पार्ट है। और ये जो ट्रे मैं बता रहा था उसके साथ आपका इनवॉइस भी देता है और कुछ स्क्रू आपको मिलेगा छोटा-छोटा जो टाइट करने के लिए आपको काम आएगा। ये देखिए छोटा-छोटा स्क्रू है, आठ स्क्रू है। और ये इनवॉइस जो था जिसमें आपका डिलीवरी नोट्स है। ये देखिए व्हील को मैं दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ कि ये आठ व्हील होने से बेनिफिट ये है कि मूवमेंट में आसान रहेगा और आपका बेस भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा, जबकि प्रेशर तो आएंगे क्योंकि बैटरी का जो है काफ़ी वेट है। इसलिए ये जैसा अभी सेटिंग कर दिया मैंने, सेटिंग करने के बाद जैसे देखिए मूवमेंट आसानी से किसी भी तरह मूवमेंट कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। साफ़ सफाई या जो भी आपको करना है, या पीछे साइड ओपन रहता है, ये पीछे साइड में हम लोगों को जो वाटर फिलिंग करने के लिए जो एसिड वाटर है या डिस्टिल वाटर हम फिल करते हैं, थोड़ा सा मूव करके हम पीछे से आराम से फिल कर सकते हैं। तो मुझे तो अच्छा लगा, मैं यूज़ कर रहा हूँ। आज मैं सेट कर दिया और इसमें बैटरी और inverter मशीन पूरा रख दिया। इसके साथ और भी कुछ आप अगर घर में रखोगे तो उसके साथ कुछ फूलदानी वगैरह या कुछ डिज़ाइन दिखाने रखने के लिए अच्छा लगेगा, ये भी रख सकते हो। इसके स्क्रू लगाने के लिए आपको छोटा-छोटा जो होल आपको चारों साइड में, मतलब दोनों साइड में ऊपर नीचे करके आपको मिलेगा। इसमें कोई छेद नहीं है, पर आपको स्क्रू को रख के थोड़ा सा आप हैमर से हल्का सा पीटने के बाद स्क्रू ड्राइवर से टाइट करोगे तो आराम से स्क्रू आप लगा सकते हैं। मैं खुद ही लगाया, इतना कोई बड़ी बात नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है। ये आप खुद ही घर में इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। जो भी डिमांड करना चाहते हैं तो ऑनलाइन में डिमांड करिए और इसी चीज़ को यूज़ करिए, ताकि मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लगा तभी मैं इसको आप लोगों को वीडियो का माध्यम से दिखाने। देखिए स्क्रू लगाने का छोटा-छोटा छेद है। तो आज के लिए एपिसोड यहीं एंड करता हूँ। धन्यवाद।